वेल्कम तो मैं चैनल सेल्प में ट्यूटोरिया जैसे कि अभी मैं इंटर्मीडियेट के साइंस और आर्स की क्वेश्चिन की वीडियो बना रही हूं तो उसी सिर्शी जिले में अभी मैं आई यह यानि इंटर्मीडियेट आफ आर्स के इंग्लिज के कमपल्सरी पेपर जो 50 मार्क्स के हैं उसके क्वेश्चन पेपर को आज मैं अपलोड करूंगी यह क्वेश्चन पेपर आप देख रहे हैं इसे अच्छे तरीक साथ देख लिजिए और इसको समझेए जैसे इसमें टोटल 29 पुशे जाएंगे जो 50 मार्क्स के हैं और इसमें वी दो सेक्षन है इस एक पार सरसरी निगाय इस्टेक्शन वाले पर डाल लिजिए सेक्षन ए में देखिए को स्टार्ट हो रहा है अचीज कोशल अब्जेक्टिव है जो वन्मांक्स केरी करते हैं वन्मांक्स केरी करते हैं सो देखिए question number nine देखिए यह grammar से related questions है यानि कि 50 marks तक question grammar से दे रहा है एक तो pattern पता चला जैसे 13 number questions देखिए 14 देखिए 15 15 के बाद आ गया 16 to 25 are based on prescribed text यानि जो आपके book दिये गए हैं उनसे questions होंगे सेवेंटी नमबर question question है यह देखिए एटी नमबर question इसमें भी आप देखिए यहां से start हो गया 23 से copper field से question इस्टार्ट हो रहा है कि कि एक सेक्शन भी है सेक्शन भी में इसे 5 question दिये हुए है लेकिन इसमें दो ही question का answer देना है वह भी 75 words में जो एक question 5 marks करी करता है और टोटल 10 marks करेंगे और question number two देखिए इन में से एक पर समझना है और उसके बारे में लिखना है इसका भी limit word है 75 words यह भी 5 marks करी करता है और इसमें भी पॉलूशन रोम वाज नौट बूल्ट इन डे अन्हेल्ट इसमें से किसी एक पर अला गराफ लिखना है ठीक है तो आप बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा घर आपको यह वीडियो अच्छा लगा लाइक किजिए अपने दोस्तों के भी शेयर किजि के बच्चे मेरे चानल से जूर सके जिसे मैं समय समय पर उनके वीडियो अफलोट करते रहूं अगर जो जिसने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे इंटरमीडियेट या गेजुएशन पीजी के लिए मैं वीडियो अफलोट करते हूं तो आपको इनसे कि लेवाईब था दो आपको